नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों HSSC CET से संबंधित एक नया नोटिस आया है, एक बड़ी खबर है। यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं कि क्या खबर है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्या नया नोटिस आया है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये आज की डेट का नोटिस है, तेरह सितंबर 2021 का। सब्जेक्ट क्या है? Requirement to group C and D post pre subscription of common eligibility test. तो दोस्तों मैं इसमें आपको बता देता हूँ क्या चीज़ है। इसमें जो है कंप्लीट डिटेल से कुछ बदलाव किए गए हैं वो बताए गए हैं। तो इसमें जो देख लेते हैं मेन मेन चीज़ें क्या है। <clears throat> तो इसमें सब चीज़ें दे रखी है कि कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, कौन एलिजिबल है। तो इसमें जो है ग्रुप सी और डी के लिए सबसे पहले क्या है, जो क्वालिफिकेशन दे रखी है एलिजिबिलिटी, यहाँ पे दे रखा है ग्रुप सी के लिए ट्वेल्थ बता रखा है इन्होंने, और ग्रुप डी के लिए इन्होंने जो बता रखा है टेंथ क्लास, और बाकी हिंदी और संस्कृत कंपलसरी है, ये चीज़ें हैं। इसके अलावा मेन चीज़ मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज़ इन्होंने बदलाव की है। जो फीस है इसमें इन्होंने क्या क्या चीज़ें जो है चेंजिंग की है। यदि जनरल, यदि आप जनरल कैटेगरी से हो और आपके पास परिवार पहचान पत्र है और आधार नंबर है तो आपकी फ़ीस लगेगी कितनी, पाँच सौ रुपये। और यदि आप परिवार पहचान पत्र या आधार नंबर नहीं प्रोवाइड करवा रहे हो तो फीस लगेगी एक हज़ार रुपये। इसी तरीके से यदि आप नॉन रेसिडेंट्स ऑफ haryana यानी कि अदर स्टेट से हो तो भी आपकी सेम यही क्राइटेरिया रहेगा। और उसके बाद एक्स सर्विसमैन की वही पाँच सौ और हज़ार, अदर जो है non residence Haryana other state वालों के लिए ये फीमेल के लिए ढाई सौ और पाँच सौ, और जो रिजर्व कैटेगरी है उनकी मैं बता देता हूँ ढाई सौ और पाँच सौ है, और जो जनरल है उनकी पाँच सौ और हज़ार है। पहले ये फीस है जो नॉन आधार वालों की जो है परिवार पहचान पत्र या नो आधार नंबर है उनके लिए ये फीस है वो पर, इसमें नहीं दिखाई गई थी क्योंकि इसके बगैर फार्म नहीं भरा जा रहा था। अब आपका फॉर्म है वो भरा जाएगा, लेकिन फीस है वो आपकी कितनी लगेगी, एक हज़ार रुपये लगेगी। पहली चीज़ तो इसमें ये है। और देख लेते हैं इसमें क्या बदलाव किए गए हैं और क्या क्या चीज़ें नई। आप कंप्लीट डिटेल से पढ़ सकते हैं। इसमें बीच में मैंने पढ़ा है अभी सीध में वो है देखो इसमें यदि आप ऑब्जेक्शन लगाते हैं इसके बारे में क्या दे रखा है। अब तक जो भी HSSC आंसर की जारी करती थी उसके हम ऑब्जेक्शन बिल्कुल फ्री में लगाते थे, लेकिन जो CET का एग्ज़ाम होगा उसमें यदि आप कोई भी ऑब्जेक्शन लगाते हो तो पर क्वेश्चन के दो सौ रुपये फीस देनी पड़ेगी। हाँ दोस्तों, यदि आप कोई भी क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन लगाते हो तो उसमें दो सौ रुपये फीस है वो देनी पड़ेगी, इसमें ये बोला गया है। तीसरी चीज़ क्या है, आपका ये जो टेस्ट है वो तीन साल के लिए वैलिड रहेगा, ये चीज़ इसमें बताई गई है जो कि पहले भी थी ये चीज़। और इसके अलावा क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे ये बताया गया है कि जो आपका पहला CET होगा उसके बाद मेरिट लिस्ट है वो कैसे बनेगी। इसमें देखो बता रखा है कि यदि वैकेंसी तीस से कम है तो बुलाए जाएंगे पाँच गुना, और यदि वैकेंसी तीस से पचास है तो कितने कैंडिडेट बुलाए जाएंगे एक सौ पचास, और यदि पचास से ज़्यादा वैकेंसी है तो कैंडिडेट बुलाए जाएंगे थ्री टाइम, यानी कि तीन गुना, तीन गुना जो है कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। ये इन्होंने क्राइटेरिया इसमें दिया है जो कि आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, कुछ चीज़ें छूट गई है तो आप इस नोटिस में पढ़ सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।